Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyan Lab. So I hope कि आज जिनका एग्जाम था अच्छा गया होगा, आपने शांति से अपना पूरा पेपर अटेम्प्ट किया होगा। और अभी अगर समझो घर पे आने के बाद आपने कुछ आंसर्स चेक किए और कुछ आंसर्स अगर गलत गए तो अभी पैनिक होने की जरूरत नहीं है। अब जब रिजल्ट आएगा तब देखा जाएगा, बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं लेना है। अब जिनका एग्जाम कल है, परसों है, आने वाले टाइम पे है, तो उन लोगों को मैं ये बताना चाहती हूँ कि आपका आज का पेपर कैसा आया था, ठीक है। तो आप लोगों को शॉर्ट में मैं यहाँ पे एनालिसिस बता देती हूँ क्या आया था अपना Analysis Shift 1 और शिफ्ट 2 का। यहाँ पे चैप-, कैसे क्वेश्चंस आए थे आज के शिफ्ट में, ज्यादा करके मैच the column वाले क्वेश्चन आए थे, यस, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा आए थे दोनों शिफ्ट में, ठीक है, मतलब statement 1, statement 2, correct, incorrect, etcetera etcetera, okay. Statement based, match the column और, अ, ये ज्यादा करके कंप्लीट the analogy वाले टाइप्स क्वेश्चन आए थे, ठीक है। और जो वेटेज मैंने बताया है उस वेटेज के अकॉर्डिंग ही आपको क्वेश्चंस पूछा गया था। क्लास इलेवेंथ के जो चार चैप्टर्स है, क्लास इलेवेंथ के जो चार चैप्टर्स है, इसमें से चैप्टर नंबर 6 में से 4 टू 5 मार्क्स के क्वेश्चन आए थे, ठीक है। चैप्टर नंबर 13 में से 5 to 6 marks, chapter number 14 में से सेवन, सेवन मार्क्स के अप्रोक्सीमेटली आए थे क्वेश्चन, ठीक है। और चैप्टर नंबर 15 में से अप्रोक्सीमेटली कुछ 8 मार्क्स के क्वेश्चन आए थे। ये क्लास इलेवेंथ का सिलेबस है। बाकी क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में से जो वेटेज मैंने दिया है उसी वेटेज के अप्रोक्सीमेट क्वेश्चंस आ रहे हैं। आपका स्पेशली चैप्टर नंबर 8 में से बहुत सारा क्वेश्चन आ रहा है, respiration chapter, chapter number 9 में से बहुत सारा क्वेश्चन आ रहा है, control and coordination chapter, chapter number 1, chapter number 2 और चैप्टर नंबर 4, इनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ये 5 चैप्टर्स का हैवी वेटेज है, इसमें से बहुत सारा क्वेश्चन आ रहा है। और इस साल ये भी मैं देख रही हूँ कि आपके जो चैप्टर नंबर 5 है ना, origin and evolution of life, उसमें से ज्यादा करके आपके टेबल्स वाले क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। मतलब अगर आप जियोलॉजिकल टाइम स्केल वाला छोड़ भी दो, उसमें से सिर्फ इतना इतना पढ़ लो कि कभी कौन सा स्पीशीज अराइव हुआ था, मतलब arrival of angiosperms, arrival of humans, arrival of apes, ऐसा वाला एपॉक वगैरह पढ़ लो, ठीक है। लेकिन उसके बाद जो 5.17 और लास्ट वाला जो टेबल है, अगर ये दो टेबल्स भी पढ़ लेते हो तो भी आपके उसमें से क्वेश्चंस काफी सारे रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। बाकी कैसे कैसे टाइप के क्वेश्चंस आए थे बच्चों ने कमेंट किया है, हमने आज एक पोल डाला था, ठीक है, आज का पोल सेक्शन जाके चेक करो। आज के पोल सेक्शन में, मतलब आज 23 तारीख है, आज हमने एक पोल डाला था, इसके नीचे बच्चों ने कमेंट किया है, आप वो डायरेक्ट कमेंट जाके चेक करो तो उसमें कैसे कैसे क्वेश्चंस आए थे वो बच्चों ने डायरेक्ट बताया है। मैं इधर पे बता के आपका टाइम नहीं वेस्ट करना चाहती, इसीलिए सिर्फ बता रही हूँ कि इस चैप्टर्स पे ज्यादा फोकस करो। 11th स्टैंडर्ड का ऐसा पैटर्न फॉलो हो रहा है और कैसे क्वेश्चंस आए थे जो बच्चों को याद है उन्होंने एक दो एक दो क्वेश्चन लिख के भेजा है, तो आप वो कमेंट डायरेक्ट आज के पोल सेक्शन, कम्युनिटी सेक्शन में जाके आज का पोल वाला सेक्शन चेक करो, ठीक है। तो आपको डायरेक्ट वो कमेंट्स देखने को मिल जाएंगे। जिनका एग्जाम कल है, जिनका एग्जाम बाद में है, टेंशन मत लो, शिफ्ट इजी आएगा, खाली थोड़ा सा आपको रीडिंग अच्छे से करके जाना है और कुछ भी नहीं है। फिजिक्स भी मॉडरेट लेवल का आ रहा है, केमिस्ट्री भी मॉडरेट लेवल का आ रहा है और बायो तो सब बच्चों को इजी लग रहा है क्योंकि मैंने एक डेढ़ हजार से भी ज्यादा एमसीक्यूज का प्रैक्टिस ऑलरेडी करवा दिया है। ओके, तो अगर आपको अभी भी और प्रैक्टिस करना है और जिन्होंने अभी तक हमारा फ्री mock test ट्राई नहीं किया है तो आप प्ले स्टोर से हमारा ऐप इंस्टॉल करो। ऐप इंस्टॉल करने के बाद उसको लॉगिन करो। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे जो 3 लाइंस का ऑप्शन आता है उस पर क्लिक करो। उस पर जब आप क्लिक करोगे तो आपको ये फ्री मटेरियल वाला पार्ट मिलेगा। इसमें जब आप क्लिक करोगे तो इधर पे डॉक्यूमेंट में जाओ, डॉक्यूमेंट में आपको एक फोल्डर मिलेगा mhtcet 2024। इसमें मैंने 22 April का शिफ्ट का पीडीएफ अपलोड किया है, ठीक है। इसमें मैंने 22 April का पीडीएफ अपलोड किया है और ये टेस्ट वाले सेक्शन में आपको फ्री mock test मिलेगा, 2 फ्री टेस्ट, तो ये भी आप अपीयर कर सकते हो और ये पीडीएफ भी आप रेफर कर सकते हो। साइंटिस्ट के नेम्स वाला पीडीएफ भी अपलोड किया है, वो भी आप रिवीजन के लिए यूज कर सकते हो। So all this is done for your benefit. जिनका एग्जाम अभी 5-6 दिन के बाद है वो लोग mock test सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर और पीवाईक्यूज प्रैक्टिस करना है तो। इसके अलावा आप में से कितने लोग नीट एग्जाम देने वाले हो, आप में से कितने लोगों ने नीट का फॉर्म भरा है, जल्दी जल्दी नीचे कमेंट करके बताओ, क्योंकि आप लोगों के लिए मैं एक धमाकेदार सरप्राइज लेकर आ रही हूँ and that is going to be free of cost, ठीक है। तो जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ कितने लोग नीट एग्जाम देने वाले हो। तो आपके लिए एक छोटा सा सरप्राइज लेकर मैं आने वाली हूँ, फटाक से कमेंट करो। कल के एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट। पैनिक मत करना, एडमिट कार्ड अच्छे से लेके जाना, एक्स्ट्रा फोटो लेके जाना, पानी लेके जाना और आधार कार्ड ओरिजिनल कंपलसरी लेके जाना, ठीक है। Bye bye, all the best, take care. I hope this video helps and इसको ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो ताकि उनको भी पता चले कैसे टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं। आप चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपका नीट का जो इंपॉर्टेंट सरप्राइज है वो मिस ना हो जाए। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर देना। अगर आज की वीडियो पे मैक्सिमम लाइक्स आए तो ऐसे ही मैं कल का भी शिफ्ट एनालिसिस आपको दे दूंगी। Bye bye, take care, see you soon, all the best, give your 200%, क्योंकि अभी नहीं तो कभी नहीं। Bye bye.